आपका विजेपत एजुकेशन पालंपुर के ओन्लाइन प्लैटफॉर्म पर मैं लेकर आया हूँ आपके लिए स्पेशल क्लास जो की ही माचल, घ्यान, हिंदी, करेंट अफियर्स, मैस, इंडियन जी के जर्नल साइंस सब मिलेगा एक ही स्थान पर जो की विजेपत एजुकेशन पालंपुर की तरफ से आपको जो है प्रवाइड करवाया जा रहा है और आप पड़ाफट जो है लिंक को शेर कर दीजेगा अपने दोस्तों में मित्रों में कि वो भी हमारी क्लास में जैहिंत करके आ जाएं और आज की क्लास शाम आठ वजे जो है डेली की तरह मैं आज भी लेकर आया हूँ और आप हमारे साथ जोड़ जाएं और सभी अपने लिए को फड़ाफट जो है में लिस पॉंसर है हमारी इमाचल पुलिस की त्यारी करने वाले बैचों के लिए चात मैं हचिपी पढ़ारी की त्यारी करने के लिए सब भी बचों को स्पांसर होगी है उदर दीजिए कि वहारे सब Lobster के लिए कितने बच्चे तियार है जैहिंद दिजिएगा मैं आपके इंतिजार कर रहा हूं जैहिंद का और सवागत है आपका संजे कुमार जी अकिल चौहान बबु मान सबका स्वागत है और class शुरू कर रहा हूं मैं आपकी आप ही से और सभी से request रहेगी कि जब भी आएं रोजाना आठ बजे हमारे साथ चुड़े पहले सवाल से पहला सवाल हिमाचल ग्यान का आ गया है तो कि मैंने पहले बता दिया हिमाचल ग्यान class यानि कि हिमाचल के टॉप 10 questions आरे बचो चल्दी से share करिएगा कसोल कसोल जो ज़रना है या चश्मा है कि कहां पर है बताएं कसोल चलो कसोल किस जिले में है कसोल सभी answer कर सकते हैं बभुमान C option के साथ जा रहे हैं और संजेक हुमार कुलू अंशुनेगी महारिशी अंशुनेगी मारकंडा जी की जै भया उनकी भी जै सब की जै correct अंसर हैगा कुलू कुलू ही भया सबका सही अंसर होगा कसोल जो ज़रना है ये कहां पर है ये है कुलू correct अंसर देख लेते हैं माचल परदेश के प्रसिद जरने कुलू पुल्लू में विशिष्ट है, कीर गंगा है, मनी कर्ण है, रहना है, कांगणा में भासुनात है, तुलानी है, सुलह है, ज्वाला मुकी है, चंबा में धन्छो है, धन्छो ये आपका मनी महेश के साथ आया बचो, इसके बाद है कालिका है, सत्धारा है, ये सत्धारा आपका सबसे चोटा जल्दी से बताइएगा अंसर करिएगा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सबका अंसर आ रहा है हमारी एप्लिकेशन पर बहुत से अंसर आ रहे है मिस्टर रमेश कुमार का है मिस्टर अजे कुमार का है मिस्टर संतोष कुमार का है, बिल्कुल सही अंसर जारे है, मैं सभी से कहूंगा कि, या, अंसर जल्दी जल्दी दीजिएगा, सबसे चोटा राष्टी उध्यान, सिंबल बाडा राष्टी उध्यान, सिंबल बाडा राष्टी उध्यान, जो है वो, हिमाचल परदेश का सबस चोटा राष्टी उध्यान है प्रसित कुलू का जो है ग्रेट हिमाले नेशन पार्क इर गंगा और इंद्र किला जो है यह कुलू में है यहाँ पर ब्लू शिप पाई जाती है याद रखिएगा सभी सिर मौर में सिंबल वाड़ा है जो की पॉंटा घाटी में है कहां पे है स कि पॉंटा घाटी में यह घने साल के जंगलो में पाये जाता है साल के वृष पाये जाते हैं यहाँ पर उनमें पाया जाता में प्रिक्षंच का और इंगला सहागा से निकलने वाली सबसे छोटी रियासत कौन सी थी जिए कॉमेंट करें tell साथ में अंसर देते रहें सिर्गत की सबसे चोटी कुलेर के साथ जा रहे हैं कुछ टारपूर के साथ जा रहे हैं correct answer रहेगा वो है कुटलेहड कुटलेहड जो रियासत है ये कागडा की सबसे चोटी रियासत है प्यारे बचो अनू ठागूर भी मुनिश राना कुटले है बिल्कुल सही मुनिश राना का अंसर है बहुत प्यारे बचे और मैं कहूंगा कि हमारी क्लास जो है वो पूरी लगाईएगा आज और बने लगाईएगा वीडियो के अंत तक अब रियास्तों से जुड़ा है पान्नी की अश्ट ध्याई में त्रिकत का ओ आयूध जीवी संग भी कहा गया है याद रखिएगा आयूध जीवी संग किस रियासत को कहा चाता है या कहाँ गया है या किस बुक में कहा गया है ऐसे पूसर फॉमस कोर्याट 1615 में और खेवे रियासत के संस्थापक जो थे वो कौन थे भूमी चंद और कांगडा के लिए या शेहर का निर्मार जो है वो सुशर्मा ने करवाया यह दोनों अलग लग है कांगडा या त्रिगत रियासत की स्थापना जो है वो भूमी चंद ने की है और कांगडा के लिए या शेहर को किस इसने बसाया है सू शर्मा ने प्यारे बचो कांगडा के उपर ही आगे हैं सू शर्मा चंत्रिकत रियासत के 234 वे राजा थे इन्होंने महाभारत में कौर्वों के साथ उनकी साथ युद्ध किया था बह्मूद गजनवी ने 2009 में कांगडा पर आक्रमन किया था तब कांगडा का राजा कौन था जक्तीश चंद था जक्तीश चंद जब थे तो उन्होंने आक्रमन किया था किसने महमूद गजनवी उत्तवी के द्वारा उत्तवी इतिहासकार है उनकी पुस्तक में तारीक है यामनी में कांगडा को भीम कोट किसका नाम है, ये भी कांगडा का अपने साथ क्लास लगाए और सभी subjects आपको मिलने जा रहे हैं या मिल रहे हैं आप हमारे साथ top 10 questions daily लगाईए आपको कहीं इधर उधर भटकने की जुरूरत नहीं है घर में बैठिये पूरा दिन त्यारी करिए शाम को हमारे साथ pre of course अपने 7 class लगाईए और अगर कोई doubt आए तो हमारे साथ जो है वो share क को लौहित्य सुरोबर भी कहकर पुकारा था क्या कहा था लौहित्य सुरोबर के नाम से चीनी यात्री किसने जो है चंदरताल जील को बुलाया था हेन सांग अंसर आएगा चंदरताल जील जो है 2005 में सामसर साइट घोशित की गई है सामसर साइट इसको घोशित किया गया है तो वो भी चंदरताल जील ही है प्यारे बचो ये जील लाहॉल और स्पिती दोनों स्थानों को आपस में भी जोड़ती है एक तरफ लाहॉल है दूसरी साइड स्पिती है अगला सवाल हिमालियन पॉटेनिकल गार्डन किस जिले में स्थित है Himalayan Portanical Garden कहां पर स्थित है अपना अन्सर साथ में दीजिएगा अनुठागुर B option के साथ जा रहे है कुफरी शिमला के साथ आए है और बिल्कुल सही अन्सर प्यारे बचो कुफरी शिमला कुफरी शिमला जो है वो बिल्कुल सही अन्सर है इसका कुफरी शिमला, सिया शर्मा आये हैं वो भी B option के साथ जा रहे है B option कुफरी शिमला दरन घाटी वन्य जीव अभेरन अभेरन पर जरूर एक question आएगा याएगा और घाटियों पर वन्य जीव अभेरन कहां पर है दरन घाटी वन्य जीव अभेरन सभी से रिक्वेस्ट रहेगी वीडियो अची लगे तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा लाइक बटन जुरूर दबाईएगा दरन घाटी वने जीव अभरन कहां पर स्थित है शिमला में है, सिर्मौर में है, कुल्लू में है, मंडी में है शिमला, बी ऑप्शन, शिमला इसका सही अंसर है शिमला में दरन घाटी जो है, वो स्थित है, मुनी श्राणा अंसर दे रहे है शिमला, एक्स्ट क्वेशन की तरफ जाने से पहले अभेरन देख लेते है टिलिप असरंग और रक्षम या चितकुल कहाँ पर है ये कै नौर में है रांगली शिकारी देवी या नागरू कहाँ पर है, मंडी में है गोविन सागर और नैना देवी कहाँ पर है, विलासपूर में है अगला है सभी अंसर करिएगा शौंग टॉंग जल बिद्धुत परियोजना कहां परस्थित है सभी अपना अंसर कमेंट करिएगा शौंग टॉंग जल बिद्धुत परियोजना कहां परस्थित है इस नदी पर है तो क्रट अंसर रहेगा वो है सतलज नदी पर सत्लुज नदी जो है वो इसका सही अंसर है मुनीश शर्मा आया है मारी क्लास में का भी स्वागत है मुनीश राना अंसर दे रहे हैं कि नौर में जा रहे हैं और राजु नेगी दे रहे हैं अंसर हंजी हंजी इस सत्लुच जो है वो इसका सही अंसर है जल भितुत प्रियोजनाओं को याद करिएगा आप शौंग टॉंग नात्पा छाक्री जो की सबसे बड़ी है संजे या भावा भावा नदी पर ही बनी है ये कहाँ पर है कि नौर में है शानन जो सबसे पुरानी है ये कहाँ पर है जोगिंदर नगर में है बसी कहाँ पर है ये मंडी में है ये भी जोगिंदर नगर के साथ में ही है रॉंग टॉंग लहॉल स्पिती में ये दुनिया की सबसे उंचाई प्रस्थित जो है प्रियोजना है और स्पिती नदी पर ही बनी हुई है लार जी जहांपर डैंपर जहांपर अभी व्यास नदी पर बनी है यहांपर आपका स्लाइडिंग भी हुई थी राश्टिय शिक्षक पुरुसकार प्राप्त करने वाले हिमाचल के एक मात्र शिक्षक विजे कुमार किस जिले से संबंदित है बताएं राश्टिय शिक्षक पुरुसकार प्राप्त करने वाले हिमाचल के एक मात्र शिक्षक विजे कुमार कहां से जुड़े है बताएं आपका अंसर क्या होगा भीया कांगडा वालो भूल मत जाना हम एरपूर के साथ जा रहे हैं कुल्लू है, मंडी है, कांगडा है क्या option रहेगी सही अंसर रहेगा कांगडा, कांगडा जो है वो इसका बिल्कुल सही अंसर है कुल्टी नामक ग्लेशियर किस जिले में स्थित है कि नौर, शिमला, लाहॉल्स पिती या सोलन अभीशेक अंगारिया भी आए है C option बबु मान ने दे दिया है बबु मान आगे है उनका बिल्कुल सही अंसर लाहॉल्स पिती में कुल्टी नामक ग्लेशियर जो है जिले में स्थित है लाहॉल्स पिती में सिया शर्मा का बिल्कुल सही अंसर C option मुनीश राना का बिल्कुल सही संजे कुमार्ची का बिल्कुल सही अंसर सब को मुबारक बात मैं अब बोलूँगा कि आपके 10 में से 10 सवाल पुछे थे तो 10 में से कितने नंबर आये हैं रे जरूर बताईएगा मुझे 10 में से कितने अंसर ले लिए है रे अब मैं बताता हूँ ग्लेशियर इमाचिर प्रदेश के ग्लेशियरों के नाम या दखिएगा के फांक, पोलुनाग, लंगर कुंड, पार्वति, ये कुलू के हैं आदल और तंतगिरी कहां के हैं कांगडा के हैं, बस्पा और गारा कहां के हैं किन नौर, चंतरनाहन कहां के हैं शिमला के ग्लेशियर हैं, most important ग्लेशियर हो रहे हैं प्यारे बच्चों, copy pencil साथ में रख लो, और साथ में, note भी कर लेना मेरे भीया, तो कैसा रहा आपका हिमाचल चीके, सबका सही रहा जरूर कमेंट करिएगा अपना-पना अब हमारे हिंदी के सवाद, यानि कि हिंदी की क्लास होने जा रही है, हिंदी की क्लास में देखते हैं आपका इसी परकार से हमारे सारे सब्जेक्स चलेंगे और सभी सब्जेक्स को आप लगाएंगे और किसी न किसी दिन हमारा जब सुखु भाई जागेगा ना, तो उस दिन हमारी भरती निकलेगी, तो हमारा पेपर भी उसी दिन clear हो जाएगा क्योंकि एक निया driver और एक experience driver में जो है वो फर्क होता है पहला सवाल इमेल इकित मैंसे अंतस्थ व्यंजन कौन सा है अंतस्थ व्यंजन बताएं अंतस्थ व्यंजन बताएं और बिल्कुल सही answer, फटाक करके answer देने वाले पहले व्यक्ति कौन है, वो है संजे कुमार, संजे कुमार का अंसर बिल्कुल सही, after then मुनीश राना का answer सही है यो यो जो है बिल्कुल सही है, मैं सभी friend से request करूँगा, कि सभी फटा-फट वीडियो को like share तो किया करो मेरे भीया मगर साथ में जो है, comment भी क्या अगरो वीडियो को देखते हैं, मगर comment नहीं करते हैं मैं बोलूगा कि अपना answer जो है वो practice करें चुप ना बैठें, अगला सवाल जहां वाक्य की गती अंतिम रूप ले-ले कहां, वहां किस चिन का प्रियोग किया जाता है जहां वाक्य की गती अंतिम रूप ले-ले वहां किस चिन का प्रियोग किया जाता है सभी अंसर दीजिएगा और सभी का अंसर सही और fast अंसर देने वारे जो व्यक्ति हैं वो हैं सियाज शर्मा उसके बाद संजे कुमार, बबुमार, अनू ठाकुर, अभिशेक सिंगानिया, मुनीश राणा, संजे कुमार and V.S.A.C.L.B सबका बिल्कुल सही पूर्ण विराम क्या होता है? पूर्ण विराम बहुत बढ़ी अंसर है आप सबका अगला सवाल इमेली खित मैंसे शुद्वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्वर्तनी वाला शब्द C.E.Option के साथ जा रहे हैं C.A.S.र्मा बहुत बढ़ी असे अनू ठाकुर, A.Option के साथ जा रहे हैं बताएं आपका क्या अंसर होगा? यहां पे बहुत थोड़ा सा ही अंतर है दो आप्शन तो A.Option में तो बस थोड़ा थोड़ा ही डिफरेंस है और B.O.D. में भी वही अंसर की अप्शन है तो डिफरेंस किस में होगा? सभी अंसर दें प्रक्ट अंसर रहेगा A.Option बिलकुल सही, शियाश शर्मा जिन्होंने सबसे पहले अंसर दिया था A.Option उत्तरदाई सबका अंसर A.Option अनुठाकुर का बिलकुल सही अंसर मुनीश राना का, संजे कुमार का सबके अंसर बिलकुल सही बबुमान का सही, बिलकुल सही संगम शब्द किस तरह से अशुद्धी है, संगम शब्द में किस तरह की अशुद्धी है पताएं अंसर दिजिएगा, शुद्धियों से जुड़े हुए सवाल है, अपने अंसर जो है वो देखते रहिए, सभी सा साथ में, और वीडियो को भी शियर करिए वी एक्स एक्ट क्लब ए ऑप्शन के साथ जा रहे है बिल्कुल सही, सिंगानिया साहब, बिल्कुल सही, भी यह नदौन से है, सुकु सरकार अनूस नासिक, अनूनासिक जो है, वो ये अशुद्धी है संगम की अगला सवाल, मनोबल में कौन सी संधी है, बताएं, मनोबल में कौन सी संधी है C ऑप्शन दे दिया है, मुरी शिराना ने, संजे कुमार ने, बहुत बढ़ी आज़िया सभी कुसे मेरी रिक्वेस्ट रहेगी, सा साथ में अनसर देते रहें, देते रहें बिसर्ग बिल्कुल सही अभिशेक सिंगानिया नवीन भंडारी C option आते ही 6 मार दिया भंडारी जी और VSX club C option C या शर्मा B के साथ आरे स्वर नहीं है बिसर्ग आई है बिसर्ग है बहुत बढ़ी अंसर है सबके अंसर बहुत बढ़ी अंसर है A, B, C, D, 4 options correct answer is A option रिती प्लस अनुसार रिती प्लस अनुसार बबून मान, बुनीश राणा सभी के अंसर बिल्कुल सही सौरब शर्मा बिल्कुल सही अंसर गाजल ठाकूर B option के साथ आरे A option होगी विया और सिया शर्मा A option बिल्कुल सही अंसर है आप सबके अगला सवाल जिस समाजिक शब्द में पुर्वपद और उत्तरपवद बौन होते हैं और तीसरा पद परधान होता है वहां कौन साथ समास है वहां पर कौन साथ समास है बहु व्रिही के साथ जा रहे हैं हमारे विशेख सिंगानिया और आपको मालूम है विशेख जी बिल्कुल सही अंसर निकालते हैं जब निकालते हैं तो भया तराही तराही कर देते हैं आप तराही तराही या बिल्कुल अच्छे से आप त्यारी कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है इसलिए मैं कहूंगा कि न देश पर निकाला जल में की धारा चंद्र का पर्ताश। देखो फिर से अंसर सही निकाल रहे हैं अभी शेक। सिंगानिया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया देश पर निकाला ये है ये अनुचित शुधी है। सौरब शर्मा ने भी बहुत अच्छा है, मुनिश राना का बहुत अच्छा अंसर है, सभी के अंसर बिलकुल सही अंसर है, प्याले बचो हो। थाली का अप्सम रूप क्या है थाली का देश से निकाला बिलकुल सही। बिल्कुल अभिशेक सिंखानिया आप सही बोल रहे हैं पर्की जगा से लगना था आप बहुत ही सही हैं आप experience driver हैं मैंने बोल दिया न थ्यान रखिए अपना बस नए नए जो होते हैं इनसे थोड़ा सा थ्यान रखिए बस एक बार हमारा number आने दीजिए प्रक्ट अंसर रहेगा वो है थाली का स्थाली तसम क्या है? A option स्थाली अंतिम सवाल अनुग्रह शब्द का बिलोम बताएं सभी से कहूंगा जल्दी जल्दी अपना अंसर देते रहें अनुग्रह शब्द का बिलोम बताएं आज आपके 10 में से कितने number आए जरूर बताइएगा 10 सवाल हुए है 10 सवाल में से आपके कितने सही होते है अपने marks जरूर लगाईएगा correct answer रहेगा वो है P option बिग्रह बिग्रह जो है वो बिल्कुल सही answer है प्यारे बचोंगों आप सब का 8 में से 10 10 में से 8 बहुत अच्छा आंकडा है 9 नमबर 10 में से बिल्कुल सही है मैं सभी को कहूंगा ऐसे ही अपने test daily हमारे साथ लगाईए आपकी खुद आपके confidence level increase हो जाएगा सरकारी नौकरी के लिए ही हम त्यारी करवा रहे हैं आपके लिए most important questions लेकर आए है वो है अब crunt affair से जुड़े हुए तो crunt affair से जुड़े हुए questions के लिए वीडियो को जुरूर लाइक जुरूर करिएगा प्यारे बचो पहला सवाल हाल ही मैं हिमाचर प्रदेश के किस प्रतिष्ठित व्यक्ति को Changemakers of the year 2023 पुरुसकार मिला है Change Baker of the year पुरुसकार मिला है बताएं आप 2023 का Change of the year पुरुसकार किसे मिला है सभी सुखु के साथ गए हैं बहुत बढ़िया है सुखविंदर सिंग सुखु B option B option सभी जल्दी से अपने सुखु भाई को याद कर लो तब या सभी साथ साथ में बढ़े रहेगा इस चैनल पर साथ साथ में बी ऑप्शन सुखविंदर सिंग सुखु जाने से पहरे इसकी डिटेल याद क्लिए रहेगा विजनेश मैगनीज आउटलुक की जो मैगजीन है ये विजनेश मैगजीन आउटलुक की सूची में जो है शामिल होने वाले हिमाचर प्रतेश के इकलौते सीम बने हैं क्योंकि इनोंने मानसून के मौसम के दोरान बहुत योगदान दिया है मानसून यानि कि जब बारिशे हुई थी तब इनोंने बहुत ज़ादा योगदान दिया था इसलिए आउटलुक जो मैगजीन है उसमें इनका नाम आया है किस राजे में Central Tribal University बनाने का विध्यक जो है संसद में पास कर दिया गया है कहाँ पर Tribal University बनाने का Central Tribal University जैसे आपकी Central University होती है वैसे Tribal University बनाएंगे कहाँ पर बनने जा रही है आपके हिसाब से बिल्कुल सही नवीन भंडारी भंडारी ने भंडार लगा दिया भया बिल्कुल सही भया तेलंगाना बिल्कुल सही अंसर है इसका तेलंगाना में जो है ट्राइवल उनिवर्स्टी यानिकी सेंट्रल ट्राइवल उनिवर्स्टी जो है वो खोलने जा रही है किंदर सरकार औ वो पारित भी कर दिया है अगला सवाल भारत का पहला शीद कालीन विग्यानिक अभियान विग्यानिक अभियान जो है याद कीगा किस शहर में शुरू हुआ या शुरू किया गया है विग्यानिक अभियान शीद कालीन अभियान या शीद कालीन विग्यानिक अभियान राज दिल्ली विल्कुल साही संजे कुमार ची अपना अपना प्रैक्टिस करने के लिए नोट भी कर दिजिएगा सभी से रिक्वेस्ट रहेगी क्वेश्चन को जुरूर नोट करिएगा और पीडियाफ पाने के लिए जो है आप हमें पॉलो कर सकते हैं हमारे टेलिग्राम पर टेलिग्राम में आपको ये पीडियाफ जो हो मिल जाएगा क्योंकि वर्टसाप पर भीजना थोड़ा मुश्किल होता है तो टेलिग्राम पर आपको ये मिल जाएगा आप हमें वहां से इसको प्राप्त कर सकते हैं, क्लास के साथ ही साथ 18 दिसम्बर 2013 को केंदरी प्रित्वी विज्ञान मंत्री द्वारा किरेन रिजू ने नई दिली में प्रित्वी विज्ञान मुख्याले से आर्क्टिक के लिए जो है भारत का पहला शीद कारी ने विज्ञान अभियान शुरू किया है उख्या मंत्री फैलोशिप कारे करम किसके द्वारा शुरू किया गया है प्यारे बचो सभी अंसर दीजिएगा मुख्या मंत्री फैलोशिप कारे करे करम कहां पे शुरू होगा उत्तर परदेश में स्थित होगा जो कि युवाओं को रोजगार देने के लिए यूपी में के मैं यूपी के मुख्या मंत्री फैलोशिप कारे करम शुरू किया गया है इस कारेकरम के तैद विकास, योजना, ओनीटर और प्रवंधन से युवाओं को जोड़ना है याद रखिए हिमाचल प्रदेश की पहली ओनलाइन पूजा परनाली, दिव्य पूजा परनाली का शुभारम किस जिले में किया गया है दिव्य पूजा परनाली कहाँ पर शुरू की गई है ओनलाइन है, दिव्य पूजा परनाली काजल शर्मा A option के साथ जा रहे है शिमला के साथ जा रहे है मैं कांगडा भी है, किनौर फ़रा दूर भाग गया यह चंबा भी है, और किनौर option, D option भी है सभी अपना-पना अंसर साथ में दिजिएगा सभी अंसर साथ में दिजिएगा क्या अंसर होगा, शिमला, कांगडा, चंबा या किनौर, पर रहे है वो है, B option, कांगडा कांगडा जो है बिचों, यहां पर दिव्य पूजा परनाली जो है कांगडा में स्थित है विभिन शक्ति पीठों में जैसे की ज्वाराजी प्रिजेश्वरी आदी में ये सुविधा उप्राव्द है कांगडा-temple.hp.gov.in साइट पर जाकर आप इस सुविधा का लाब ले सकते हैं इसमें आपको ऑनलाइन मंदिर के दर्शन, प्रसाद और दान करने आदी की सुविधा भी प्राव्द है आपको कहां पर जाना है बचो याद रखीगा इस वेब साइट पर विजिट करें ऑनलाइन जो हैं दर्शन कर सकते हैं कांगडा के शक्ति पीठों के गांगडा में जितने भी शक्ति पीठ है बहुत अची सुविधा यह अगला सवाल एक जनवरी दो हजार चौबिस कुछ ही दिन रहागे प्यारे बचों एक जनवरी दो हजार चौबिस को देश का पहला पुला क्रिमेट्री मिशन किस लाँच भीकल से लाँच होगा सभी बताइएगा कहां से ये लाँच होगा प्रट अंसर क्या रहेगा बहुत बढ़ी आजे कुमार का अंसर बिलकुल सही है रवी कुमार का अंसर सही है रमेश कुमार का अंसर सही है पुझा भट का अंसर सही है, बिल्कुल सही, PSLV 58, आप बहुत अच्छा आपका क्यान है, PSLV 58, इसका सही अंसर है, प्यारे बैट, ये मिशन जो है, स्टीश धवन अंत्रिक्ष केंदर, यानि कि शरी हरी कोटा से ही लौच होना है, ये भारत का पहला और दुनिया का दूसरा पॉलारेट्री मैट्री मिशन है, जहां पे इसरो और आराराई, मतलब रमन रिसर्च इंस्टिटूट, बैंगलूरू, करनाटक के सहयोग से जो है, वो विक्सित किया जा रहा है, प्यारे बैचो, तो नोट करने लिएगा, कॉर्शन स्मोर्ट इंपॉर्टन हो, किस मंत्रा मंत्रा लेने जो है, एक सूचना, सिक्षा और संचार मंत्रा लेने शुरू किया है, बताएं आप सभी, Ministry of Tribal Affairs, Ministry of Finance, Ministry of Education and Ministry of Formation, A, B, C, D, चार आप्शन है, प्यारे बैचो, A, B, C, D, D, आप्शन के साथ जा रहे हैं, पर इसका correct answer क्या रहेगा, वो रहेगा, सीमा शर्मा, बिल्कुल सही, सीमा जो है, इनका बिल्कुल सही, Ministry of Tribal Affairs, Ministry of Tribal Affairs के द्वारा जो है, सूचना, सिक्षा और संचार अभ्यान शुरू, नोट रखिएगा, याद रखिएगा, राहुल कुमार भी आया है, आमारी क्लास में, ये हैं महतपूर्ण योजना है, नोट महाराष्ट रखिए है, ये योजनाए हैं, जो कि महतपूर्ण योजनाए, ये प्रों में पुछी जाती है, इनका रखिए, अयोध्या railway station का नाम बदल कर क्या रखा गया है, बताएं प्यारे बचों, योध्या railway station का नाम बदल कर क्या रखा गया है, जल्दी से आप अपना अंसर जो है वो दिनेगा अयोध्या डेलवेस्टेशन का क्या नाम रखा? अग्ट सर क्या रहेगा? अग्ट सर रहेगा अयोध्या द्हाम C option बिलकुल Bernie बिलकुल सही बिलकुल सही Amit Bhatt का अंसर बिलकुल सही अयोध्या द्हाम अयोध्या धाम यह हमारे कुछ बचे हैं जो कि हमारी एप्लिकेशन के मात्रम से अंसर दे रहें बिलकुल सही है अयोध्या धाम यह 22 जनवरी को जो है राम मंदिर की प्रतिष्ठा सामरोह से पहले अयोध्या के पुन विक्सित रेलबे स्टेशन का नाम बदल कर अयोध्या जनक्षन से अयोध्या धाम कर दिया गया है प्रतानमंत्री नरेद्रमोदी ने 30 दिसंबर को बदले हुए रेलबे स्टेशन का उधगाटन भी करना है याद रखिएगा जयने की परसों तो है वो 30 दिसंबर को जो है वो इसका खुद आटन भी करेंगे प्यारे बचोंगे बहुत इंपर्टन कोश्टन है आल ही में GPANI समिट 2023 कहां आयोजित हुई GPAI GPAI समिट कहां पर आयोजित हुई सभी अंसर साथ साथ में दे सकते हैं GPAI समिट 2023 कहां पर हुई थी Global Partnership on Artificial वै है नई दिल्ली है कोलकता है या कान क्या अंसर होगा प्रक्ट अंसर रहेगा वो है नई दिल्ली प्यारे बचों नई दिल्ली नई दिल्ली जो है बी ऑप्षन संजी कुमार ने दिया था अनूठाकों न अंसर दिया था बिलकुल सही अंसर है नई दिल्ली में आयोजित हुई दिल्ली और प्रथान वंतरी निरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में भारत मंडप मंडपम में जो है Global Partnership of artificial intelligence शिखर का जो है वो समेलन का उद्खाटन करें या किया उनका उदेशिक रित्रिम बुद्धी मता से जुड़ी हुई प्रात्मित काओं पर अत्याधुनिक अनुसंधान और विवारिक कति विधियोंग में मदद करके AI निकी artificial intelligence शितनात और विवार के बीच का अंतर करन किस बैंक ने हीरा उध्योग के लिए के लिए प्रतम प्रोग्राम शुरू किया है तो के लिए प्रतम प्रोग्राम शुरू किया है सब्सक्राम शुरू किया है यह था आपका क्रंट अफेर आप सकारी नोकरी की त्यारी करना चाहते हैं तो आप हमारे अगनी वीर भारतिय सेना में अभ्यास पेपर 10 ओरिजिनल पेपर्स और पांच मॉडल टेस्ट पेपर वाय कर सकते हैं ओन ली 49 रुपीज में वीजेपत गौवर्वन अप पर या हमारी साइट पेविजेपत एजूकेशन डॉटकाम पर जाएं वहां से भी यह परचेस कर सकते हैं अगले सवाल हमारे गनित से यानिकी मैथेमेटिक्स के हैं सभी बच्चों से मेरी request रहेगी कि mathematics की class में अच्छे से आप त्यारी पर आ जाएं यह आपको त्यारी जो है वो अच्छे से करवा दूगा आपने कुछ नहीं करना है आपने सिर्फ मारे साथ बने रहना है और copy pencil साथ में रहना है और copy pencil लेकर बैठ चाहिए mathematics की class शुरू होने वाली है आपके लिए आपकी demand पर पहला सवाज सबसे बड़ी और सबसे चोटी सबसे बड़ी और सबसे चोटी जो है चोटी दो अंकों की अभाजे संख्या कोंके अंतर की गर्णा कीज़ए क्या अंसर होगा आपके हिसाब से अंतर की difference निकाले मां अंथर गयात करना है कैसे करेंगे और को की सबसे ऑफटी अभाजे संख्या्या बड़ी कौन सी हुई को अभाजे संक्या वह हुई 97 घंड़ी कहां कि इसके बाद बिम्सेंग की सबसे चोटी अभाजे संख्या ilfernanda में यह चोटी होगी अब उन्हेंने पूछा था, दोनों का difference कितना है, तो दोनों को minus कर दिया, कितना हो गया, 86, कितनों का बच्चेओं का 86 अंसर आए, 86 के साथ कितने बच्चे है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया रवी कुमार, बिल्कुल सही आपका, 86, 86, बिल्कुल सही अंसर, अगला सव कि एक व्यक्ति की जो इंकम है, वो 18,000 से 22,500 हो गई, तो बताएं कि उसकी इंकम कितने प्रतिशत बृद्धी हुई, या इस question को और तरीके से घुमाना है, तो भी बता देता हूँ, एक आयत की जो है, लंबाई जो है, वो 18,000 से बढ़कर 22,500 हो गई, शेत्रफल बढ़ गय इसके बाद, नौ से कर जाएगा, नौ पंजे पंतारी, नौ दो नीट, आरा दो से जाएगा, तो दो पंजे दस, कितना आ गया, 25 परतिशत, कितना आ गया प्यारे बच्चों, 25 परतिशत, सिया, शर्मा 15 बता रहे थे, उनी शराना बिल्कुल सही अंसर, बिल्कुल A option के जारी हो जाएगी, अगला सावार सिर्फ प्लस करने को दिया है, प्लस करने को दिया है, क्या अंसर होगा, 176 दिया था, या था आपके पास, क्या दिया था, औरी सोरी, अंसर को मैं देखीगा, आप अपना अंसर मिलाएगा, भगवान देख रहे हैं, तारा पॉइंट पॉइंट साथ छे बाद आए आपका चीज़ पॉइंट एक साथ छे टो पॉइंट एक साथ अब आपको प्लस करना है प्यारे बच्छे या गया छे या गया सब्सक्राइब एक साथ एक एक रह एक एक को एक एक को एक सोपियन्वे पॉइंट पर्च पंच ति पॉइंट से अंसर दिया है ये आर्मी लेवल का भी math है भया बिल्कुल सही आपने पैचाना है इसी टाइप के questions आते हैं चाहे आप कोई भी questions देख लिजिए ये इसी टाइप के questions होते हैं आर्मी लेवल का ही है ये भी आप tension न लिजिए आप बस solve करने की तरफ ध्यान दिजिए लेवल को छोड़िए बस आप ये देखी कि मेरी त्यारी कितनी है मैं driver कैसा हूँ मैं कितना कलाकार हूँ मैं कितना fast हूँ questions को करने के लिए बस ये आप देखिए आप definitely त्यारी हो जाएगे एक वस्तू की विक्री पर आरंभिक प्रतिशत लाव जो 70 प्रतिशत था यदि वस्तू का क्रायमुल्य 50 प्रतिशत से बढ़ जाता है लेकिन विक्रायमुल्य वही रहता है तो निया प्रतिशत लाव ज्याद कीजिए मैं आपको संचे जी में यह कहूँगा कि आपको मैं question समझाऊँगा आप टेंशन ना लिजिए बस आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए और दूसरा देली आप आठ बजे त्यार रहिए कि मैं रो जाना आप इसनी जो क्लासिस है आठ बजे लगाऊंगा लगाऊंगा चाहिए मेरे को कुछ भी करना पड़े तो आपकी एक दिन हफ्ता महीना लगाया तो आपको टोन बन जाएगी पढ़ाई की तरफ पिर आपकी definitely त्यार होगी मेरे भाई कोई इशू नहीं है अब इन्होंने बोला है कि 74 प्रतिश्यत लाव हुआ है 100% होता है हमारा लाव कि अब जाया है आगे पोला है करम ले अगर बढ़ जाता है पक्राइब करने का लोगा एक सो पिराइब भई रहता है तो निया पर तीश्यत लाव किया अगत कि तो से जीरो कि आप पांस से कार दो पांस दूनी दस और पांस ये पंद्रा तीनिक अठे चौबीज अर्दुनी सोला सोला प्रतिशत पर प्रतिशत वी ऑप्शन बिल्कुल मुनिश राना बिल्कुल सही आप हमारी यह हमारी हमारी वन्-टो यह होती है फूर्वी को सकते हैं ऑर उससे आपकी त्यारी होगे जल्दी से अंसर निकालेंगे इसका बहुत ही सिंपल है क्या अंसर होगा सबसे पहला नाम किसका आएगा मैं इंतजार करना हूँ कौन इसका अंसर देगा फटाफट कौन अपने नाम इस क्यों को लिखवा लेता है देखते हैं जल्दी से लिखेगा के ओन अपने नाम इस और यह सिंपल है इस वक्त तक निकल जाना चाहिए था टाइम हो आया है जल्दी से प्यारे बचूं जल्दी से सीन का अंसर किसका आया फटा फट हरी यप इसका होगा मैं बता देता हूं इसका अंसर बच्छों को नहीं है clear LCM के लिए LCM इस पर कास से निकालते हैं सबसे पहले चोटा टेबल लेते हैं पिलकुल रही बिलकुल सही राहुल कुमार है आप कि यह Chip deriv Mal Badhya पर देखो बाषा त्यारी तो मज़ा है सजाम समझो तीन से जाएगा源 15 15 35av3 ये भी 3 से चलाएगा कितना आएगा थी आयगा ना इस बिल्कुल गुज आUI विल्कुल सही अंसर आज की क्लास कैसी लगी ज़रूर बताइएगा मुझे वगर अभी नहीं जब क्लास खतम हो जाएगी उसके बाद कमेंट करिएगा कि क्लास में मज़ा आया कि नहीं नहा ने 30% चूट पर 1300 में रुपए में एक पुस्तक खरी थी मतलब 1300 की किताब खरी उसने 30% चूट में 30% लाब पर बेच दिया तो बताओ उसने कितने रुपया कमाया प्रॉपिट खा लिया उसने क्या ले लिया होती सिंपल है 1300 की किताब थी पहले तो आप उसको क्या देखिए उसने कितने रुपय में बता है तीस प्रतिशत लाब लेना है 1300 की किताब है कौन अंसर निकाल रहा है पहले मैं समझा तुनिये से पहले एक बाल बेट तो कर लूँ तो आप बोलेंगे कि बेट ही नहीं करते हैं साल तो हम क्यों करें प्रेक्टिस तो भीया करनी ही पड़ेगी जादा से जादा प्रेक्टिस करनी पड़ेगी प्यारे बचों जितनी जादा प्रेक्टिस करेंगे उतना बहतर रिजल्ट जैसे कि HRTC वाले अगर शिम्रारोडू लेके जारें बस तो वह कोई learner license वाला नहीं लेके जा का सही अंसर क्या होगा दी ऑप्शन दे रहे हैं बबु मान जीरो कि सभी से रिक्वेस्ट रहेगी अंसर दें तीन सो नब्बे मुनीश शर्मा का बिल्कुल सही अंसर तीन सो नब्बे तेरा सू अक्षे शर्मा ने भी आये हैं बारक हो भी आपके आने के लिए भी ये भी हमारे पुराने स्टूडंट है बड़ा सा लेट आते हैं जा करें 13-13-190 क्या नौकरी से हैं नौकरी भी तरकारी क्या करें बचारें दोनों में डिफरेंस आएगा तीन सो नब्बे का अगला सवाल बारा व्यक्ति एक्स दिनों में एक काम पूरा कर सकते हैं अब आठ व्यक्ति या अतरिक्त व्यक्ति और कारे रथ हैं पूरा काम साथ दिनों में पूरा हो गया तो एक्स का मान क्यात करें एक्स का मान क्यात करें यानिकि एक्स की वल्यू बतानी है साथ नंब औरे दोस्तों में जो हैं कि शेर करें और कमेंट करें आज की क्लास के लिए फीडबैक कि आप क्या चाहते हैं इस क्लास से कि इस क्लास में क्या चेंजिंग होनी चाहिए एम डी एच बिल्कुल भाई एम डी एच मसाले तो मैं पता देता हूं कि इसमें गिवन सारा का सारा 12 आदमी किसी काम को एकस दिन में यहनकी डी दिन में मैं एकस की जगा डी मान रहा हूं ऑगया ठीक है आपको भी समझाएगा करते हैं तो 20 आदमी 20 कहां से 8 और आगे तो पहुल कुमार का अंसर बहुत है चाहें शर्मा का अंसर है अक्षे शर्मा का है मुझी शर्मा वाले आज कि पतानी क्यों जाके सभी शर्मा शर्मा आगे हैं यहां पर आज क्लासिस में बहुत बढ़ी अच्छा अच्छी बात है आच नंबर सवाल आज का आच नंबर सवाल बताईएगा 48,750 उर्पेगी धंडाशी 16% वाशिक दर पर किसी गैर अफदीद पर्ष नॉन लीपियर है तो 73 दिन के लिए दी गई है 73 दिन के लिए तो बताईएगा सथारण व्या सिंपल इंटरस्ट क्या होगा ओके ओके फ्री होते हैं तो क्लास में आ जाता हूँ बहुत अची बात है क्लास में आईए आपका स्वागत है और हम अपने बचों को वैसे भी याद करते हैं जब आप घर आए तो जरूर आप भी अपने इंस्टिटूट में भी मिले इसे भी मिले बात भी करें इंभी कुछ विश्रमा ने भी बाते क्यों है तर्फ ताजा हो जाती है और तो क्या है complex six part के साथ चा रहे है और आपको पता है अबका अंसर बिल्कुल सही है primarily cùng 365 Ada अघर महीले दियो थे तो बटा बोलता है नहीं टेंशन लो ठीक है और फिर उसके बाद पी इन्टु आर इन्टु टी फॉर्मुला लगा दो पी यह हो गया आर क्या जाएगा 16 टाइम कितना जाएगा एक बटा पांच और यह आगया आपका और जीरो से जीरो गया दो से कटो तो पंजे तस पुड़ा इस अठ पंजे चाड़ी चार अटना एबतर चार चेटर अट अठ अठ और सथा इसका बिल्कुल सही रजनीश राना भी आया है स्वागत है आप साथ का प्यारे बच्चों स्वागत है थोड़ी सी क्लास में आप लेट होगे हैं पर इस क्लास को एक बार फिर से प्ले करके जरूर देख लिएगा बहुत ही अच्छे आज के जो हैं वो क्लासिस जो हैं हमने ली हैं या आपके लिए स्पेशल माया और मीर मीरा की वर्तमान आयू का अनुपात है छे अनुपात 5 और 15 साल बाद यह नौ अनुपात 15 हो जाएगा 15 साल याद रखेगा तो मीरा की आयू बतानी है जल्दी से कमेंट करिएगा पहले अंसर निकालने वाले विशेश व्यक्तिकोंने विशेश ओ शेट अक्षे नहीं मानत है यह मीरा और यह माया माया अब पूछा किसका है मीरा का मीरा का आगया 6 यह आगया 6 गुणा 15 बदला अनुपात माइनस कर लो ठीक है नौ माइनस आठ रॉस मुल्टिप्लाइब में भी माइनस करती चीए अच्छी के अच्छी के अच्छी नौ पजे पंच्छी नौ पजे पंच्छी अच्छी माइनस पंच्छी गुणा 15 यहां से एक आगया और पंच्छी के अगया खेया पंच्छा पंच्छी कर भी अधर और शीममीन इस निकाल दिया में यह से पहले लिए यह जब हो रहा है फ्यावचटन ही है 25 अंसर पड़ा सा स्पेस मना लेता हूं मैं फिर आफ शो दिखाता से करना है यहां पर उल्टा लिख दिया है इस फीरा की पहले था फिर मेरा था यहां पीरा क्यों पाउट पांच पांच चानी थी फिर फिर 15 डान था बदला नुकाथ मैनस करना बच्छों और प्रॉस में भी माइनस कर लेना एक बार स्ट्रिक को देख लो बड़ा ही पुणा एक बटा तीन तीन पंजे 15 और पंजे 25 प्रेक्ट अंसर जो है वो 25 वर्ष आएगा अरे बिया क्या करो रजनीश जी पाया और मीरा पता नहीं कहां से आ जाती तस नंबर सवाल जल्दी से अंसर करें और मैं आप कहूंगा जिनका मैथ ढीला है सबसे पहले ये तो लगाईए आप क्योंकि हमारे मिक्स होते हैं अगर एक बार आप सब्जेक्ट वाइस भी अपने आपको पक्का करें अगर आपको अपनी त्यारी करनी है है चेक करना है वारे मौक ले सकते हैं आप दिशेपत एजुकेशन गवर्मेंट प्रप्रप्रेशन एप के ऊपर एक साल तक वैलिड रहते हैं बहुत से क्वेश्चन डाल रहे हैं डेली डेली अपडेट कर रहे हैं 6-7 पड़ता है अब तो आहँ सकते हैं मौक टैसस के लिए टैस्ट सेरीजिये को विधीया ली यहांं से सब कुछ मिलता है का को रहते अंसरे भी सभी है मैं नाम नहीं आता आप भी आएगा अक्षर शर्मा ने सब से पहले अंसर दीया था और सी ऑप सिस्टिफोर इसका तक बने रहे बस टाइम हमारी क्लास में आये हैं आपका बड़ा-बड़ा हमारे लिए धन्यावाद कि आप हमारे साथ जुड़े हैं मालेते हैं कि उसकी जो साइड है वो एक सेंटीमीटर है घन की यानिकी क्यूब की बात करें क्यूब की सॉरी वो वैल इंटू ए मालेते हैं इस इकल टू फॉट्टी एट के राबर दिया था ठीक है ए जीकल टू पूर हुजाएगा फॉट्टी एट वैल बाराच उक्के अरता ली ए साइड आगी चार और आयतन यानिकी वॉलियूम निकालना था तो साइड का क्यूब होता है इसका फॉर्मूला तो यानिकी चार क क्यूब तो 64 64 64 कैसे थे आज के क्षेशन कितने आपके सही रहे कितने गलत रहे जरूर कमेंट करिएगा कितने नंबर आए अब हमारा जो है वो जी की लायस शुरू होगी जो कि इन डिया ऍडिया स्टैक जी की टीकी क्लास शुरू होने जा रही है सभी से रिक्वेस्ट कह सभी से रिक्वेस्ट रहेगी रोजाना अपने दोस्तों में भी शियर करिएगा इस क्लास को पहले सवाल को लिकर आया हूँ अब बचो फिच स्टेट ऑफ इंडियाल इस लीडिंग इन सोलर इनर्जी चनेशन भारत का कौन सा राज्य सौर उर्चा उत्पादन में अग्रणी है यानि कि सौर उर्चा का पूरा उप्योग कर रहा है कौन सा राज्य है जल्दी से कमेंट कर सकते हैं वीडियो के साथ साथ में वीडियो को साथ साथ में बताईएगा गुजरात के साथ जा रहे हैं जल्दी से अंसर करें गुजरात के साथ जा रहे हैं क्या है आपका अंस स्पनार जेते हैं आपकी साइंस सब्सक्राइब क्या करूंज昨转!... संबहुले हैं ृइक साथ में देते हैं ....... मुझे पता लगेगा सद्था.... वी आप्शं राजेयस्थानornBeacP जो है वी आप्शन्च पिलकुल सही आप्शन है राजिश्थाननornbyacP change जून दोजार बीस का है यह आंक्रा लिया था हम्ने श्रमTAK के अधार पर भारत में व्हुंष्पादन शीर्श करम्षब सबसे पहले कौन है करनाटक क्रनाटक общ्व राजिस्थान इतने से कौन सा कर टक्स आरत में पर्तियक्ष कर नहीं है कि अच्छा का पूरा जो एंफ जेस्ट कर नहीं है तो प्रतियक्ष कर नहीं फ्रतियक्ष कर तो सवाल है मैंडिए पर इंकम टएक्स मिनिमम मम्रटर्निय टेक्स Earl T C लग रहा है देख लेते हैं लगता तो बहुत है हमको भी A option बचो GST C नहीं है A option correct option है प्यारे बचो A option देखिए प्रत्यक्ष कर वे कर है जिसे जिसमें कर का प्रारंभिक भुक्तान करने वाला व्यक्ति की कर का अंतिम भार के बहन करता है अर्थात प्रत्यक्ष कर में कर के भार को दूसरे पर टालने की संभावना नहीं हूँ तारण आयकर निगम कर संपत्ति कर अ इत्यादी अध्यात्त है कि माल और सेवा कर यानकि GST एक प्रत्यक्ष कर है कनाड़ा की तरह भारत में भी एक दोरी GST यानकि C GST और S GST पढ़ना ली एक दो हजार सत्रा से शुरू हूई है एक जुलाई दो हजासत तो ये भी याद रखीगा GST कब से शुरू हूँ है बहुत पढ़िया निमलिकित में कौन सा हिंदोस्तानी शास्त्री संगीत शैली के लिए परसिद तबला वातक नहीं है याद कियेगा तबला वातक नहीं है प्यारे बचो कौन जो है वो तबला वातक नहीं है सभी सासात में बताईगा तबला वातक नहीं है प्रक्ट अंसर रहेगा D अजमद अली अजमत अली जो है वो बिल्कुल सही अंसर रहेगा, D option होनी थी, मुनीश राना ने उठाया अंसर, बहुत अच्छे से उठाया अंसर, बहुत बढ़िया अंसर है, मुनीश राना ने उठाया D option, D option जो है, बहुत बढ़िया, अगला जाने से पहले बता देता हूं, एक जाकिर इस व्यक्ति को भारतिय फिलम उध्योग के जनक भी कहा जाता है, बहुत ही सिंपल सवाल है, फिलम जगत का जो है, जो का जनक कहा जाता है, चेतन कौशल भी अंसर दे रहे हैं, पर उन्हें टीट कर दिया, डी ऑप्शन दे दिया है, ता बच्चन के साथ चलेगी, क्या हो गय या दादा साहिब फाल के, दादा साहिब फाल के, बिल्कुल सही अक्षे, पिल्कुल सही अंसर है, दादा साहिब फाल के, जनक माने जाते हैं, ता बच्चन बिल्कुल गलत है, कहीं पे भी मैच नहीं कर, क्योंकि आप आज की यूथ हो तो समझते हो कि ता बचन ही ये याद रखेगा रखाट करता हूं को भारती उध्योग के जनक के रूप में चला है का नाम याद रखीगा भरीष चंद्र जो कि इन्हों के ही द्वारा जो है बनाई गई थी परसिद गंतिक्य श्री विवास रामानुज का जनम कहां पे हुआ जनम स्थान कहां जनम स्थान बताना है इनका कहां कहां अब समय देता हूं वीडियो में अगर आप नए हैं तो मैं बता दू रूताना हमारी आठ वजे यह चुरूत आठ वजे से हम लगातार लेते हैं और लंभी क्लास जाती है और जब क्लास खत्म हो जाए तो इस क्लास की बैग दिजिए इंडो इरोड में है इन जनम स्थान है श्री निवास यानिकी आयंगर रामानुच्क एक महान भारती गंतिके हैं इनको आधुरी काल्प है महानतम गंतिके विचार को में घिना जाता है इनका जनम जो है 1887 में तमिलाडू में हुआ था कहां पे वह था तमि मनाया जाता है याद रखीगा most important दिवस किसकी यादगार में कब और कहां मनाया जाता है कहां पैदा हुए थे याद रखीगा अनुठागुरी ची बहुत ही अच्छा एक सवाल है यह पाकिस्तान के किस प्रांथ में प्राचीन सभ्यता का स्थल कोहन जोद्रो सित है पाकिस सी ऑप्षन सिंद प्रांथ सिंद प्रांथ में इसका सही अचा सिंद प्रांथ जोद्रो जो है सिंदभी भाषा यानिकी ृता है इस्का मतलब मोहँजि का अर्थ और पाकिस्तान के सिंध तरकाना जिले में सिंदु नदी के ताइने तट परस्तित है और इसकी खोज जो है राखल दास बनर जी ने जो है 1922 में की प्रिद सनानागार मोहन जुदोर्ग की सरवादिक महत पूर्ट सावजनिक स्तल है इंद्री खुले प्रांगन के बीच जो है जल जनम स्थान के रूप है वानिता प्राफ्त पपित्र शहर का नाम बढ़ाई कौन से शहर में पहले और चौथे तीर्थ कर पैदा हुए थे चार आप्शन्स वारा नसी वारका अयोध्या या गया प्रेकरंसर रहेगा वह है आयोध्या का बहुत ही राम मंदिर के लिए प्र जिसमें अंतिम तीर्थ कर कौन थे महावीर वामी थे महावीर वामी 24 में तीर्थ कर हैं देखे कितने क्वेशन्स हैं और कितने अंसर में एक डिटेल में इसलिए आपके लिए यूट्यूप पर इकलौती ऐसी क्लास जो है मैं यह लेकर आ रहा हूं जिसको आपको डेल लुखोड करुबवार में किस तरपल ना में अलवर यह बता देने अनृवर यह बता देत हूं चंद्यूप्त बिक्रमदित्य के के दरवार से ही अनुशूतियां हैं कि दरवार में नौ विद्वानों को नौ विद्वानों की एक मंदली निवास करते थे नौ बंदे रहते थे जिनको नव रतन भी कहते थे यह दोनों कि जिनका नाम क्या था कालिदास धनमंत्री शपड़क अमर सिंग शंकू विताल भट पर बार महीर परुची जैसे विद्वान शामिल देखिए नौ विद्वान की नव रतन सुबके नाम आपको याद होने चाहिए यह पेपर में पूछे जाने वाले सवाल जो कि SSC GD के लिए यह सवाल स्पांसर थे यह सवाल most important रहेंगे SSC GD के लेवल यह देखिए आपका सवाल उठाया है 2019 की शिफ्ट में आया हुआ है MTS में मशुहूर भारतिय मठों के संधरप में निमल्स में कौन सा यूगम सही नहीं है और की कहां पर है हिमाचर प्रदेश में है और फेर्टिक सिक्कि में है और पर लाट है एक गलत है डी option इसका सही अंसर रहेगा यूगम सही नहीं है यह नहीं है तूसरे यूगम ध्याद रखी लिए बहुत भडिया रहेगा बहुत पर या रहेगा यह देखिए अट कहा पर सीम बंगाल उंपा मठ कहा है और अट है वाँ पयाइक माठ का है सिक्कि म सभी से मेरी रहेगी और दोस्तों मैं भी शेयर करें सवाल आज का सयोग अंदोलन कब समाफ्थ हुआ इसका सही अंसर है इसकी डिटेल पर देता हूं चार फ़री 1922 को चोरा चोरी कांड हुआ था तो गांधी जी जगा पर हुआ था इसलिए फिर असरयोग तो अब किया था गांधी जी के तवारा 22 में इसके बाद आते हैं जर्नल साइंस से जुड़े हुए सवाल जर्नल साइंस की क्लास में आपके लिए फिर से मैं कहूंगा कि बने रहेएगा यूट्यूपर इसी चैनल पे 75 से 75 आपकी त्यारी के लिए पत आपके लिए अंसर रहेगा एसी को अगर लोग वोल्टेज को योग करते हैं बहुत बहुत बढ़िया अगला सवाल पार्सेक डैश के मापन की एक आई है सभी से रिक्वेस्ट रहेगी अपना अपना अंसर पड़ा फट करते रहें बहुत ही अच्छे अंसर रहे हैं का रहा हैं बहुत बड़ी अंसर सभी दे रहे हैं तक आथ ढई नबाई की सबसे बड़ी इकाई है और पारसेक लवक तीन वर्श के बराबर होती वर्श दूरी वजह से का वे ड्रक्त होता है जो कि निर्वात्र में प्रकाश द्वारा एक वर्षच व क्मायं अधर की दूरी ब्राबर हो तो निर्वात्र है एक प्रकाशफ सटीन प्राबर है आप ये भी लिर्ण करना चाहिए ये तो ये भी मौश्ट मोस्ट रहते हैं आ आपके लिए तीसरा सवाल जो बाहन की चाल मापता है वो क्या कहलाता है आपकी गाड़ी में बाइक स्कूल लगे हैं कैसे लगे हैं क्या नापते हैं प्रटन से रहेगा भी तो है हमारे ओडो मिटर पत्मापी यानिक उप्तरन है पहिये वाली गाड़ी दुबारा चली गई दूरी को पहिया जितनी भी गाड़ी करता है जब कि वाइउमन्टली दाव डाव वैरो मीटर से मापा जाता है याद रखिए नहीं को भापते है और यूमन्टली दाव का जो है क्या है बग्वार है और एक बार जो है वो टैंटिस्टों आप फ़ाइव पर मीटर स्वियर के प्रावर है बहुत बड़ी आंसर है बहुत ही आज दूटी का सुथ क्या है दूटी का डिस्टन्स का इसे कि हमें पुछते हैं speed is equal to distance over time distance is speed in time यही पुछा था speed in time इसका a option speed in time a option जो है बिल्कुल सही बहुत ही simple सवाल उचा गया था आपसे बहुत ही simple सवाल साइंस के most important question हो रहे है यही तो हमारे हर component है अब बच्चे लगाएंगे तो ही तो त्यारी करेंगे या रखिएगा गती कर रहे paint की गती को प्रारंभिक स्थान से एक गती की स्मापन स्थान के बीज के अंतरार की दूरी आ जाता है यह एक अधिश राजी है यार रखियेगा यहांकि Scala quantity है और दूरी का जो है चाल घुना समय या गती गुना स्वाद की स्रक्वा की motivated है है रहे अपका अंसर वह बहुत बढ़ी आधे आशी तरीच के ब्राबर होता है सबेंने की है आपको केलविन का 303 लग उजा रहा है यानि कि 303 में कितने प्लस करने थे तो पॉइट पर याद रखेगा दोस्तर जो है डिगरी से कर दिएगा अपने दोस्तों में वीडियो पसंद आई कि नहीं आई और आज की क्लास कैसी लगी आपको जरूर बताइएगा अप्रक्ट अंसर क्या रहेगा बी ऑप्शन लोहा लोहा एक योगिक है क्योंकि शुद्ध पदार्त है जो कि रसाइनिक रूप से दो या दो से ना कि यह की क्या, प्यारी बेचो, ना सवाज, इन इसे कोण सा रसाइनिक परिवर्तन नहीं है, पूर्जा के लिए कारवो हाइटरेट का रूप आंत्रन, पानी को भाप में परिवर्तित करना, दूद से दहीं बनना, चा ताप, कोईला, प्रक्ट अंसर क्या रहेगा, सभ नमबर नमबर में आदता हूँ, इन इसे एक अधातु है, यानि कि नौन-मेटल है, को इन इसे एक नौन-मेटल है, प्यारे बचोंगे, सबीं साथ साथ में वीडियो को शेर जुरूर करिएगा, और लाइक जुरूर करिएगा, प्रक्टनसर रहेगा, वी और नाइट्रोजन जो है एक अधातू है और सारी धातू है याद रखेगा और यह देखिए बेतत्व जो भी अघात वरते तन्य नहीं होते पुर होते हैं यह की अधातू कहलाते हैं थात्विक चमक भी नहीं होती, ये थातु की अपेक्षा नर्म होते हैं, इनका भ्रत्व कम होता है, वितुत कुश्मा के लिए कुचालक होते हैं, नाइटोजन, लकडी, हाइटोजन, हिलियम, कारवन, ऑक्सीजन, ब्रोमीन, आयोडिन, ये सभी अधातुएं हैं, याद रख बहुत से बैचों के अंसर सही आ रहे हैं, बहुत बढ़िया है, रमीश कुमार का अंसर सही है, सुरोज कुमारी का अंसर बिल्कुल सही जा रहे हैं, बहुत बढ़िया है, सबके अंसर बिल्कुल सही जा रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्यारे बैचों, इ उपर परत जम जाती है व्लोहे के उपर उसे व्लोहे का वी वेट भी भड़ जाता है या बढ़ जाता है तस नंबर आज का अंतिम सवाल साइंस का या तक सिखते हैं लगाद हो और सभी को हनसाते रहो ना जी ना भी याद रखते रहो है आपके एप क्लास के लिए हिंदी इंग्लिश के लिए और साथ में न्यूस्पेपर के लिए विजयपत् गौवर्मेंट प्रकार की प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे शियर करें बात करें इंडिया जी के हमने डेली क्लास लगा रहे हैं एसी चैनल पर और आज की क्लास लगाने के लिए आप सब का धन्यावाद वीडियो को देखने के लिए भी धन्यावाद और बने रहेगा इसी चैनल पर रोजाना शाम आठ बचे अब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा कल प्यार से मि झाल झाल